नमस्कार, शालिनी पेज पे आपका स्वागत है। सर्दियों में यदि डोसा बनाएं और उसका बैटर का जो है खमीर नहीं उठे, उसको फर्मेंट नहीं हो, तो वो डोसे का टेस्ट नहीं आता और डोसे पे वही जाली नहीं पड़ती जो गर्मियों में पड़ती है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, केवल एक से दो चीज़ ऐसी डालनी है जिससे कि हमारे डोसे का जो बैटर है वो फर्मेंट हो जाए। तो चलिए देखते हैं। यदि आपको भी ये ट्रिक पसंद आए और ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चावल के डोसे बनाने के लिए ये मैंने ये वाली तीन कटोरी चावल लिए हैं, एक कटोरी ये वाली उड़द की दाल ली है, उड़द धोवा, आधी कटोरी चने की दाल ली है और थोड़ा सा मेथी दाना लिया है, यानी कि आधी चम्मच करीब मैंने मेथी दाना लिया है। अब मैं इसको थोड़े से गुनगुने पानी में भिगो दूंगी ताकि मैं इसको ग्राइंड करके इसका एक फाइन सा पेस्ट तैयार कर सकूंगी। पानी को मैंने गर्म कर लिया है। गर्म करके ये सारा चावल दाल वगैरह सब इसमें डाल दूंगी और आधे घंटे के लिए ढक के रख दूँगी। इसको मैंने बल्कि आधा घंटा भी नहीं, करीबन 20 मिनट तक भिगोया है। उसके बाद अब मैं इसका इसको ग्राइंड करके इसका फाइन सा पेस्ट तैयार कर लूँगी। डोसे के बैटर में डालने के लिए, सर्दियों में बैटर को खमीर उठाने के लिए, फर्मेंट करने के लिए हमें ये थोड़ी सी चीज़ें डालनी हैं। सबसे पहले मैं दो चम्मच ये रिफाइंड ऑयल लूँगी। रिफाइंड ऑयल से डोसा बहुत ही सॉफ्ट बनता है, इसलिए दो चम्मच रिफाइंड ऑयल लूँगी। एक चम्मच मैंने एक चम्मच से कम आधी चम्मच करीब नमक लिया है, सॉल्ट। एक चम्मच पूरी भर के मैंने चीनी ली है, चीनी यानी कि शुगर। और ये आधी चम्मच मैंने साटरी ली है, यानी कि साइट्रिक एसिड। यदि साटरी नहीं हो आपके घर पे तो आप यीस्ट भी डाल सकते हैं। तो आपको यीस्ट डालने के लिए साइट्रिक एसिड और सोडा दोनों चीज़ नहीं डालनी पड़ेगी। तो मेरे पास यीस्ट नहीं था, इसलिए मैं इसमें साटरी डालूंगी आधी चम्मच, और आधी चम्मच से कम, यानी कि आधी चम्मच से थोड़ा सा कम मैं इसमें खाना सोडा डालूंगी। तो यदि आपके पास यीस्ट है तो आप ये दोनों चीज़ें मत डालिए। इन तीनों चीज़ों से आपका खमीर ज़रूर उठेगा, आपका डोसे का बैटर ज़रूर फर्मेंट होगा, पर इन दो चीज़ों को भी डालना बहुत ज़रूरी है। यदि आपके पास यीस्ट है तो आप उसको पानी में घोल के यीस्ट डाल सकते हैं, पर मेरे पास यीस्ट नहीं है और बाज़ार जाने में प्रॉब्लम होती है कई लोगों को, तो घर में जो चीज़ होती है हम सिर्फ उसी से ही चीज़ बनाने की कोशिश करते हैं। तो हमारे पास तो साटरी थी, साइट्रिक एसिड और आधी चम्मच से कम खाना सोडा, ये दोनों चीज़ मैं इसके अंदर डालूंगी, जिससे इसका खमीर उठ जाएगा। खमीर उठने के बाद आप देखेंगे कि चार घंटे में भी आप इस डोसे को तैयार कर सकते हैं, यानी कि चार घंटे बाद भी इसमें जाली पड़ जाएगी। देखिए, सबसे पहले मैं इसमें दो चम्मच, छोटी वाली है ना, दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डालूंगी। इससे डोसा बहुत सॉफ्ट बनता है। ये आधी चम्मच से भी थोड़ा कम है नमक है, नमक डालूंगी।
पूरी एक चम्मच भरकर मैंने इसमें चीनी डाली है, ये चीनी डाल दूँगी। अब इसको पहले मिला लूँगी, उसके बाद मैं इसमें खाना सोडा और साटी डालूँगी, क्योंकि पहले इसको नमक और चीनी इसमें थोड़ा सा मेल्ट हो जाना चाहिए, तभी उसके बाद ये दोनों चीज़ें डालनी चाहिए। देखिए अब इसमें मैंने अच्छी तरह से इसे मिला लिया है, कम से कम पाँच से सात मिनट। अब मिलाने के बाद इसमें यानी आधी चम्मच से कम मैं इसमें खाना सोडा डालूँगी पहले, और इसी के ऊपर मैं ये आधी चम्मच से थोड़ी कम है साटरी इसी के ऊपर डालूँगी, और इसे कम से कम नहीं है दस मिनट तक मैं इसी तरीके से अच्छी तरह फेंटूंगी। आप फेंटते समय ही देखेंगे कि ये थोड़ा बहुत खमीर उठना चालू हो जाएगा, यानी कि जितना आपका बैटर है उससे थोड़ा सा ज़्यादा होना शुरू हो जाएगा, और आप इसे अब गर्माई में रखेंगे तो अपने आप ही थोड़ा सा और उठ जाएगा। अब एक तरीका ये है कि आप इस बैटर को माइक्रोवेव में प्री हीट करके 200 डिग्री पे 200 डिग्री पे इसे प्री हीट कर लीजिए। जब माइक्रोवेव पूरा गर्म हो जाए तो उसे बंद कर दीजिए और उसका प्लग भी निकाल दीजिए। उसके बाद आप इस डोसे के बैटर को इसके अंदर रख सकते हैं, तो जिससे माइक्रोवेव गर्म रहता है, जिससे कि ये खमीर जो है अपने आप उठ जाएगा गर्माई से। और इसका दूसरा तरीका ये है कि आप इस बैटर को आपके आटा जिसमें रखा रहता है जिस भी डिब्बे में, उसमें आप इसको बीच में थोड़ा सा गड्ढा बना लीजिए, वहाँ पर इसको रख दीजिए और चारों तरफ से आटा इस साइड में कर दीजिए और इसको अच्छी तरह से इस पर दबा दीजिए, ताकि जो नीचे इसका बैटर का बैटर है वो आराम से आटे की इसको गर्माई मिल सके। और इस पर प्लेट ढक के इसे डिब्बे को बंद कर दीजिए कम से कम तीन घंटे। मैंने इसको ग्यारह बजे भिगोया था और साढ़े ग्यारह पे इसे पीस लिया और बारह बजे तक मैंने इसे इस डिब्बे में रख दूंगी और देखेंगे आप कि चार घंटे में ही आपका डोसा का बैटर बिल्कुल तैयार हो जाएगा। आप चार घंटे में भी डोसे का बैटर बिल्कुल वैसे ही पा सकते हैं जैसे कि गर्मियों में होता है, बिल्कुल जालीदार, एकदम परफेक्ट। और देखिए हाथों से थोड़ा थोड़ा आटा इस डिब्बे के चारों तरफ कर दीजिए ताकि ये इसमें गर्माई मिल जाए। बस आटे को मैंने चारों तरफ कर दिया है इसके पीछे से भी सब जगह से, और बस अब इसको बंद करके मैं इस पर रख दूँ। यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट के ज़रिए मुझे बताइएगा कि आपको भी ये ट्रिक कैसी लगी। ये जाली बिल्कुल वैसी ही है जैसे गर्मियों के डोसों में आती है, उसी तरीके से वैसे ही उसका टेस्ट है, वैसी ही उसकी खुशबू है और उसी तरीके से जाली पड़ी है। अब आप देख सकते हैं, मैं इसे पलट के भी आपको दिखाऊंगी और पास से देखिए कितनी जाली है इस डोसे में। डोसा हमारा तैयार है। अब हम इसको फोल्ड कर लेंगे। देखिए गर्मियों की तरह से हमारा डोसा बिल्कुल तैयार हो चुका है, बिल्कुल वैसी जालीदार और बिल्कुल वैसी खुशबू और बिल्कुल सेम टेस्ट। यदि आपको भी अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिएगा।